संघर्ष करना यानी कठिन परिस्थितियों से गुजरना, संघर्ष जिसे हम दुख मानते हैं। संघर्ष को सहज स्वीकारें और हर हालत का मुकाबला करने की प्रवृत्ति हमारे मन के अंदर होनी चाहिए। संघर्ष को तेजपूर्ण बनाएं, इसका उदाहरण हमें महाभारत युद्ध से भी मिलता है। महाभारत युद्ध में अभिमन्यु का वध हुआ। इस बात का जब अर्जुन को पता चला तो उसे बहुत ही गहरा आघात लगा। अभिमन्यु के वध में मुख्य भूमिका सवाल करने लगा, गुरुदेव ऐसा क्यों? हम सभी एक ही वर्ग में पढ़ते थे, एक समान ज्ञान प्राप्त करते थे, आचार्य भी आप ही सबके एक हैं। इतने पर भी अर्जुन इतना आगे कैसे निकल गया और मैं यूँ ही पीछे क्यों रह गया? द्रोणाचार्य ने दुर्योधन को जीवन चक्र का ज्ञान समझाया। उन्होंने कहा, इसका एक ही कारण है, कष्ट, संघर्ष की भट्टी में तपना। अर्थात अर्जुन हमेशा संघर्ष से गुजरकर आगे निकला। उसका जन्म जंगल में हुआ, तीन बार वनवास भोगना पड़ा, भटकते हुए वह बड़ा हुआ, जीवन में अपार कष्ट सहे। दुर्योधन, तुम राजमहल में जन्मे, सुख सुविधाएँ से घिरे रहे, संघर्ष का तो तुम्हें अनुभव ही नहीं था। और जो व्यक्ति कष्ट संघर्ष सहन नहीं करता उसकी प्रगति नहीं होती है। संघर्ष हमें, जिसे हम दुख मानते हैं, दरअसल वही तो जीवन का अमृत है। संघर्ष जीवन की प्रगति के लिए अनिवार्य है, वरना कार्डियोग्राम में स्थिर या सीधी रेखा तो मृत्यु का ही सूचक है। आशा, उत्साह, साहस, शौर्य, संघर्ष विहीन जीवन अर्थात सब कुछ खत्म हो जाना। सच्चे योद्धा वो हैं जो विफलता के थप्पड़ों में लहूलुहान होने पर भी मैदान नहीं छोड़ते। अति सुंदर एक वाक्य है कि खंबात की खाड़ी में विख्यात अकीक, अकीक क्या होता है इसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। अकीक के पत्थरों को चमकदार बनाने के लिए थैलों में भरा जाता है। थैला भरने के बाद इसका मुंह बांधकर ज़ोर ज़ोर से हिलाकर मथा जाता है। इस प्रक्रिया में होने वाले घर्षण से बेतरकीब ऊबड़ खाबड़ पत्थर चमकीला आकार ले लेते हैं। संघर्ष हमें बहुत सुंदर और तेजपूर्ण बनाएंगे, इसलिए आइए संघर्ष से मुंह ना चुराएं, चुनौतियों का आगे बढ़कर स्वागत करें।